तू शादीशुदा है ना तेरी तलाक हुई है ना कुछ हुई है, तू कैसे मेरे साथ चलेगी? हम कहे मैं अपने ज़िम्मेदारी पे ले चल रही हूँ, जो भी कुछ होगा आगे मैं देखूँगी, तुम्हें बीच में नहीं आने दूँगी। पहले वाले पति ने डंडा चलाया, खूब पी के धुतता एकदम से ऐसे ऐसे करके हिल रहा था। फिर मैंने भी उठाया डंडा और दो तीन लगा दिया उसके मोड़ पे। हाँ उसको मैं मैंने फोड़ फाड़ दिया है। जो मेरे पहले वाले पति हैं वो हमारी एक भी बात नहीं मानते थे, मैं कुछ भी कहूँ टाल देते थे। और जो मेरे दूसरे वाले पति हैं उनसे मैं कुछ भी कह दूँ कि बाबू तुम्हें यहाँ खड़ा होना है तो वो वहीं पे खड़ा होते हैं और मेरी कोई बात नहीं टालते हैं। जो मैं बोल दूँ वही करते हैं, उससे आगे कुछ नहीं करते हैं। और कुछ भी करना होता है तो मुझसे पूछ के करते हैं। मेरा पहला वाला पति उनसे पैसे माँगता था, हर एक चीज उनसे माँगता था, इसीलिए मैंने उन्हें छोड़ के इन, इनसे हमने कर ली शादी। अभी तो फ़िलहाल में मैंने शादी ना करा है, एक लड़की हो गई है। मेरा नाम मीनू है, मैं गोरखपुर के रहने वाली हूँ। हाँ, मेरी गोरखपुर से शादी शाहजहाँपुर जिला में हुई है।
कितने दिन पहले शादी हुई थी आपकी?
मेरी तीन चार साल पहले शादी हुई है। समस्या ये हो गई कि मतलब जो मेरे पहले वाले पति थे उनका नाम है महिपाल, मैं उनके साथ रही ऐसे तीन साल, उनसे एक मेरी लड़की है।
हम्म। हम्म।
उसके बाद वो लेके गए मुझे मतलब दिल्ली में कापसहेड़ा में, वहाँ पे भी मारते पीटते झगड़ते थे हमसे।
हम्म। हम्म।
फिर मैंने उन्हें बहुत सुधारने के लिए कोशिश करा, नहीं सुधरे वो। फिर हमारे बस ऐसे पी खा के मारते पीटते थे और कोई बात नहीं थी हमारे उनके बीच में।
नहीं मार मारते पीटते किस बात को लेके? नशा करते थे?
हाँ, बहुत नशा करते हैं, अभी भी करते थे।
क्या क्या नशा करते हैं आपको मालूम है?
हाँ, वो बंडल भी पीते हैं, वे खैनी तम्बाकू जो भी होता है वो खाते पीते थे और दारू पीते थे, दिन भर काम करते थे, शाम को दारू पी के आ जाते थे।
हाँ। हम्म।
अगर मैं कुछ बोल दूँ, कुछ समझा दूँ तो मुझे मारने लगते थे। इसी बात के लेके हमारी लड़ाई होती थी डेली डेली डेली। तीन साल से मैं तो झेल ली, हमारे आगे एक लड़की हो गई है।
हम्म।
मैं तो अपने बारे में ना सोचूं, कम से कम लड़की के बारे में तो सोच सकती हूँ।
हम्म।
अगर मैं ऐसे आदमी के साथ रहूँगी, चाहे कुछ भी करूँ, हाँ मेरी तो ज़िंदगी घट जाएगी, मेरी लड़की भी मेरे साथ साथ बर, बर, बर्बाद हो जाएगी। उसकी उसके ज़िंदगी के, उसके भविष्य के बारे में मुझे तो कुछ सोचना है कि नहीं सोचना है।
हम्म। तो आपके पति जो है आपको किस बात को लेकर मार मारते तोड़ते थे या ऐसे ही सिर्फ़?
हाँ,
शराब पी के?
ऐसे ही। हाँ, शराब पी के कुछ बोल दिया कि ये नहीं है घर में, वो नहीं है घर में, तो मुझे मारते थे कि जा तू कमा ले, जा तू ये ले आ, तू खर्चा कर।
हम्म।
आ, अगर मैं ही कमाऊँगी, मैं ही खर्चा चलाऊँगी तो तुम्हारे साथ क्या करने के लिए आती मैं?
हम्म हम्म।
हाँ, मैं खुद ही ना अपना कर लेती।
हम्म।
जरूरी था मुझे शादी करना जब सब खर्चा मैं ही उठाऊं, हर एक चीज़ मैं ही देखूं। फिर भी मैं भी देखती थी मेरे बाप, मेरे मतलब पिताजी आज तेरह साल हो गए उन्हें ख़त्म हुए। हाँ, मेरे अकाउंट में मेरे मतलब सरकार ने दिया था पचास हज़ार रुपये, मैंने सारा निकाल निकाल के निकाल निकाल के निकाल निकाल के सारे इनके ऊपर हमने खर्चा कर दिया। अगर मेरे सास ससुर पहले वाले जो हैं वो मुझे दस रुपए देते थे, अगर सुबह देते थे तो शाम को ले लेते थे हमसे।
अच्छा।
सारे मैंने, हाँ सारे मैंने पैसे अपने गोरखपुर से मंगा मंगा के मंगा मंगा के सारे इन लोगों के ऊपर लुटा दिया। नहीं रहा तो हमारे जेवर वर सारे रख दिए। तीन तो इनकी बहन ने चुरा ली पहले वाली पति की, तीन उनने चुरा ली, एक मोबाइल चुरा लिया।
और सारे मतलब जितने सामान थे इन लोगों ने सारे रख लिया, कुछ भी नहीं दिया, कुछ भी नहीं दिया हमें कि मतलब कुछ छोड़ दे, हैं।
हम्म। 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 हम्म।
फिर जब हमारी इनसे लड़ाई हो गई, फिर हमारे नंदोई, हमारे जेठ, हमारे देवर हमें ले आके कांट में छोड़ गए।
हम्म। हम्म। अच्छा।
हाँ, हमारी वहाँ दिल्ली से काट नहीं छोड़े, हमारे मतलब ससुराल से ले आके यहाँ टिल, टिलियनपुर से ले आके काट में छोड़ दिए।
मतलब दिल्ली से कांट छोड़ दिया आके? हाँ। कांट छोड़ दिया।
हाँ, काट छोड़ दिए ले आके। अब ये ना सोच रहे हैं कि उनके ऐसे सर्दी के मौसम में ही साल भर हो।
नहीं क्या कहा आपको कांट छोड़ के गए फिर क्या कहा?
कुछ नहीं कहे, कुछ नहीं कहे। हमारे पास ये ना एक रुपए था, ना मेरे पास मोबाइल था, ना कुछ भी था। एक लड़की मेरे साथ थी, खाली एक बैग मेरे पास था।
हम्म।
हैं, जो जो छोड़ा है उसका नाम है।
तो आपको घर से निकाल दिया।
हाँ, घर से निकाल दिए, मैं खुद ना निकल के आई। अगर मैं निकल के आती तो मैं अपने लिए मैं मतलब मैं अपने ऊपर ज़िम्मेदारी लेती कि भाई मैं खुद निकल के आई हूँ।
हम्म। हम्म।
अब बताओ एक लड़की बड़ा बैग, मैं अकेली, मैं कैसे उनके घर से निकल के आ सकती हूँ?
हम्म।
ना कोई ऑटो चलता है, ना कोई गाड़ी चलती है, ना कोई बाइक।
हम्म।
वो सब तो मुझे घर से खुद निकाले हैं।
हम्म। रात को निकाल दिया दिन को?
नहीं, दिन में ऐसे आठ दस दस ग्यारह बजे के करीब।
क्या कहकर निकाला?
कुछ नहीं कहे कि यहाँ ते तुम्हारा गुजारा नहीं हो रहा है तो तुम जाओ अपने पति के पास चले जाओ। मेरा पति क्योंकि दिल्ली में रह रहा था, तो मैं वहाँ गई।
हम्म।
यहाँ जो बरेली मोड़ है, मैं बरेली मोड़ आई, वहाँ पे मेरी बहुत तबीयत, क्योंकि मैं तीन महीने की प्रेगनेंट थी।
हम्म।
उसके बाद मैं आई बरेली मोड़, अब वहाँ मेरा ब्लड पानी सा चारा चालू हो गया, ना मेरे पास मोबाइल ना कुछ।
हम्म।
वहाँ एक भैया मोबाइल वाले थे, वो मोबाइल का मतलब सिम उम निकालते थे, तो मैंने उनसे नंबर लिया, मोबाइल लिया उनसे, मैंने नम, मतलब नंबर लगाया इनके लड़के के पास, जो हमारे जिनके साथ दोबारा गई हूँ।
हम्म। हम्म। तो उनसे आपका पहले ही कोई संपर्क था?
मैंने संपर्क नहीं था, पहले नहीं था।
हम्म।
पहले ऐसे मतलब जहाँ मैं रह रही थी पहले वहाँ पे भी वो रह रहे थे। ऐसे छोटी मोटी बातें तो हाँ, क्योंकि वो हमारे देवर थे जिनके साथ अब मैं रह रही हूँ, गाँव के रिश्ते से देवर लगते थे, हैं।
गाँव में ही आप लोग थे? हम्म। हम्म। मतलब गाँव के रिश्ते से देवर लगते थे। हम्म।
फिर मैंने उन्हें बुलाया, हमने कही ऐसा है कि आप आ जाओ, मैं बरेली मोड़ खड़ी हूँ, मेरी सीरियस बहुत तबीयत जा रही है, हमारे बच्चों को कोई देखने वाला ना है।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने कही रुक जा, मैं पाँच मिनट के अंदर में आ रहा हूँ। कही ठीक है आ जाना। वो पाँच मिनट के अंदर में आ गए हमारे पास। उसके बाद ले गए मुझे, यहाँ से ले गए लखनऊ, लखनऊ से ले गए वहाँ हरदोई है, वो हल्द्वानी है कहीं, वहाँ पे ले जाके मुझे सुशीला गार्डन अस्पताल है कहीं, वहाँ पे ले जाके भर्ती करे।
हम्म। हम्म।
वहाँ की मांग हुई दो दो बोतल खून की, उनने खून भी ना दिया।
हम्म। हम्म।
ना मेरे पास एक रुपये था ना कुछ था। उसके बाद मेरे जो दूसरे वाले पति हैं उनने हमें अपनी अपनी ब्लड निकलवा के खुद चढ़वाया है।
हम्म। हम्म।
हाँ, और उसके बाद जब पैसे वैसे ना रहे वहाँ से, तो क्या बोलते हैं मेरी मतलब मायके वाले ने गोरखपुर से उन लोगों ने मैंने फ़ोन करा तो उनने पूछा कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ।
हम्म।
मैंने सारी बात बताई उन लोगों से। उन लोगों ने कही टेंशन मत ले, और नज़दीक तो हो ना कि मैं आ जाऊँ तुरंत ही, हैं।
हम्म। हम्म।
इसके मारे में मैंने फ़ोन करा उनसे, मेरा भाई ने मुझे दस हज़ार रुपये लगाया। कहे पैसे की बात हो तो मुझे बताना। हमने कहा कि पैसे की कोई बात ना है, लेकिन मुझे यहाँ खर्चे के लिए चाहिए क्योंकि मेरे पास एक रुपये भी ना है।
हम्म। हम्म। तो आपके जो पहले पति थे जो दिल्ली में काम कर रहे थे वो देखने नहीं आए आप?
नहीं, कोई भी नहीं आया। हमने फ़ोन तक को करा, एड्रेस तक को बताया कि हम फलाने जगह हैं, ऐसी ऐसी हाल है। और मेरी सास पहली वाली क्या बोली, मर जा रही है तो मर जाने दो, निकल गई है तो निकल जाने दो, अब ज़रूरत ना है। यहाँ तक कि मेरी दूसरी वाली सास ने भी कही कि ऐसा है जब तुम्हारी बहू की तबीयत खराब है, मेरा लड़का तुम्हारी लड़, तुम्हारी बहू को जीवित खड़ा कर दिया है, है बुलाए तो तुम्हारी बहू ने, और सच में बुलाई तो मैंने ही, वो तो अपने मर्ज़ी से आया नहीं। अगर हमसे अगर हम जाना चाहते हैं जब ही तो जाएँगे, वैसे तो जानेंगे। हाँ चलो भाई कि हम अपने मन से ना गए हैं।
तो ये जो ये अम्मा जो खड़ी हैं ये आपकी दूसरी सास हैं।
ये हमारी दूसरी सास है, पहली वाली सास तो कतई वो है, हमेशा झड़ा झगड़ा लड़ाई और सब कुछ खाना पानी की सब कुछ की मुझे दिक्कत देती थी।
हम्म।
हाँ ना खाने के लिए ढंग से।
तो उसके बाद ही आप लोगों ने शादी की फिर?
हाँ उसके बाद हमने शादी कर लिया, ढाई साल उनके साथ रही, अब ढाई साल तो हो गया। हमारी एक तीन महीने की लड़की हो गई दूसरे से, पहले वाली से तो एक साल साढ़े तीन साल की है।
हम्म।
हाँ एक बार भी लड़की को भी ना पूछे कि लड़की मर गई कि जी रही है कि कहाँ है।
तो कब शादी की? दूसरे पति से शादी आपने कब की?
दूसरे शादी से मतलब पति से हो गए ढाई साल हो गए शादी।
ढाई साल।
हाँ।
तो उनके साथ रह रही है तो कैसा चल रहा है आप लोगों का जीवन सही चल रहा है?
हमार हमारा तो एकदम फर्स्ट क्लास चल रहा है, कोई बात की दिक्कत ना है। हाँ अपने मर्ज़ी से चाहे जैसे रहो, कुछ भी करो कुछ ना करो, हमारे तो बोलते बिल्कुल भी ना है।
हम्म। तो ये अम्मा के हाथ में चोट कैसे लग गई?
हाँ अम्मा के हाथ में चोट ये हो गई कि मैं ढाई साल रह रही जब वहाँ वहाँ दिल्ली में रह रही हर्ष बिहार में, वहाँ से मैं पर वो चार तारीख को मैं गाँव आई। गाँव तो दो तीन दिन सही से निकल गया। जो मेरा पहला वाला पति है उसके भाई ने उसे फ़ोन करके बुलाया है, हैं जब उसका भाई आया है तो मेरी सास पीछे वाले घर में झाड़ू लगाने गई और मैं यहाँ लगा रही थी अपने आँगन में। मैं छोटी वाली लड़की रो बड़ी वाली लड़की दुकान पे गई थी चीज़ लेने, पहले तो उसे टॉर्चर करा, फिर वो रोने लगी, मैं बाहर आके।
आपके पहले पति ने?
हाँ मेरे पहले वाले पति ने।
अच्छा ये आपके पहले पति और दो, दूसरे पति दोनों एक ही गांव के हैं?
हाँ एक ही गांव के हैं दोनों, हाँ अगल बगल के ही हैं।
अच्छा। हाँ।
तो वो रोने लगी तो मैं बोली बाहर निकल के देखूं क्या है क्या नहीं है। मैं जैसे ही बाहर निकाली उसने वैसे ही डंडा चलाया हम पे।
हम्म।
हाँ हम पे डंडा, पहले वाले पति ने डंडा चलाया, खूब पी के धुतता एकदम से ऐसे ऐसे करके हिल रहा था, शरीर में बिल्कुल भी जान नहीं था, अगर कोई धक्का भी मार दे तो वो गिर जाता तुरंत।
पहले वाले पति ने। हम्म।
तो मैंने कहा कि भाई ये तो आ गया कहाँ है को, फिर हमने कुछ बोला ना, फिर मुझे मारा, बहुत मारा, मतलब घसीटते घसीटते बाहर लाया द्वार पे।
आपको?
हाँ मुझे बहुत मारा है, मेरा शरीर तो काम ही ना कर रही है, लेकिन मैं मजबूरी में खड़ी हूँ। फिर मेरी सास सुनी, फिर मेरी सास पीछे से आई भग के, कह रही क्या हुआ क्या हुआ। फिर मुझे छोड़ के मेरे घर में से निकल के फिर मेरे सास पे वार किया और इनका जब हाथ पाए मार के एकदम से वो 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 पता नहीं क्या शाहजहां की वो ना होती है बड़े बड़े जो पलौझा सा होता है, छाट के निकालते हैं, उसी से वो दनादन दनादन चलाने लगा इनके ऊपर।
हम्म। ये किस चीज़ से बाहर किया उसने?
हम्म, जब इनके ये सब कट गया, खून निकलने लगा, फिर मैंने भी उठाया डंडा और दो तीन लगा दिया उसके मोड़ पे। हाँ उसको मैं मैंने फोड़ फाड़ दिया है, हैं?
अच्छा।
हाँ तो वहाँ से आए थाना, वहाँ क्या बोलते हैं काट थाने में आई मैं कल। हाँ वहाँ पे मैंने रिपोर्ट विपोर्ट सब कुछ लिखवाया इनका मेडिकल वेडिकल ले जाके करवाई हैं। अब हमारे पति को मतलब दूसरे वाले पति को यहाँ पे वैसे ही बंद कर लिया है।
हम्म।
हम्म, अब कह रहा है
क्या आपसी लड़ाई पहले जो पति है उनकी पार्टी तो मतलब उधर से किसी को बंद किया नहीं किया?
उन वहाँ की कोई भी ना बंद है सारे वैसे हाँ सारे छुट्टे घूम हाँ हमारे पति को बंद कर लड़ाई झगड़ा बराबर की लड़ाई दोनों में हुआ है।
कोई नहीं बंद है। तो आपके जो दूसरे वाले पति हैं उनको बंद कर लिया। अभी लड़ाई झगड़ा दोनों में हुआ। तो आप थाने गई तो पुलिस ने आपकी सुनी सुनवाई की नहीं सुनवाई की?
नहीं सुनवाई नहीं की है अगर सुनवाई करता तो आज हमारे आदमी यहाँ पे ना आते वहीं से वहीं छूट जाते।
है। तो आप यहाँ उनकी जमानत के लिए आई हैं।
हाँ उनके जमानत के लिए आए वहाँ से थाना से हमें ऑर्डर मिला है कि तुम जाओ तुम्हें कोर्ट से अगर छू छूट मिलती है तो मिल जाएगी नहीं मिलती है तो तुम्हारा आदमी नहीं छूटेगा।
तो ये बताइए दूसरे पति से शादी करने से पहले पहले पति से आपका तलाक हुआ था नहीं हुआ?
नहीं हुआ था नहीं लिया था हमने।
तलाक नहीं लिया था? तो है ढाई साल हो गए आपके लोगों की शादी तो कुछ नहीं विरोध किया?
नहीं कुछ कुछ भी कुछ भी नहीं।
आप दोनों लोग सही से रहते रहे?
हाँ हम लोग सही से रहते रहे क्योंकि वो ना दो एक बार हम मतलब हर्ष बिहार में जहाँ रह रहे थे दो एक बार आया भी था वहाँ।
हम्म। वहाँ दिल्ली में।
हाँ दिल्ली में आया था पी पी के आया था। उसके बाद मैंने दो उसके पास भाड़े नहीं थे कि मतलब मैं अपने रूम तक जा सकूँ।
हम्म।
फिर मैंने उसे दो सौ चार सौ करके दिया। हमने कही भाई यहाँ से तू चला जा कहीं पिट पिटा जाएगा। तो यही होगा कि दिल्ली वालों ने मार दिया।
हम्म।
इसके मारे मैंने उसे पैसे दे के उसे खदेरा है। हैं?
हम्म।
फिर आज तक ले नहीं बोला। अब जब मैं गाँव आई हूँ तब मुझसे लड़ाई कर रहा है झगड़ा कर रहा है जीने नहीं दे रहा है कर
अच्छा ये बताइए आपके पहले पति कहीं इसी बात को लेकर तो झगड़ा नहीं करते थे कि आप किसी दूसरे से संपर्क में हैं बातचीत कर रहे हैं?
नहीं ऐसी कोई बात नहीं हमारी किसी से थी ही नहीं।
हम्म।
जब से मेरी शादी भई हम कहे चलो जिससे शादी हो जाती है एक वो तो अपना ही होता है चाहे कुछ भी हो आ जब आदमी हमारा नहीं मान रहा है अगर मेरा आदमी कह रहा है कि तू यहाँ बैठ जा तो मैं बैठ जा रही हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
आदमी का भी तो फ़र्ज़ होता है कि मैं मतलब बीवी तो मान जा रही है पति को भी तो मानना चाहिए आ अब तुम पी खा रहे हो जब तक मेरी शादी ना हुई थी बालक नहीं हुए थे तब तक तुम पी खा रहे हो हाँ और जब एक लड़की हो गई ना घर में साग सब्ज़ी लाओगे ना कोई कुछ करोगे ना खर्चा पानी दोगे तो बीवी कुछ तो कुछ करेगी हाँ बेगर करने तो गुजारा ही ना हाँ शहर है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल हाँ। बिल्कुल। हम्म। तो शादी से कितने दिन पहले आप दोनों लोग संपर्क में आए थे?
संपर्क में डेढ़ साल हो गए।
उसके बाद आपने शादी की।
हाँ उसके बाद हमने शादी कर लिया था हाँ।
हाँ तो जैसे डेढ़ साल तक आप लोग संपर्क में रहे तो आपके पहले पति की जानकारी थी नहीं थी?
नहीं वो हमारी कैसे कि एक ही महीने में जब मतलब ये मारता था तोड़ता था तो इनके लड़के हमारे बगल में ही रहते थे।
हम्म। अच्छा।
हाँ तुमने देखा तो मुझसे कहा भाभी तुम कैसे रोज रोज मार बर्दाश्त करती हो?
हम्म।
हम कहे का करे लल्ला मुझे तो मार खाना ही खाना ही है। मेरी तो आदत पड़ गई है जब आदमी नहीं ढंग से रख रहा है ना कुछ कह रहा है मार रहा है तो मुझे तो मार खाना ही है खाना है आ तो कह रहे भाभी ऐसे कैसे चलेगा तुम्हें आ तुम्हारी लड़की एक हो गई है ना तुम्हारा खर्चा देता है ना कुछ। जब देखो जब भीख माँगता रहता है मुझे दे दो पीने के लिए मुझे दे दो खाने के लिए। ये जब खुद माँगता है तो तुम्हें कैसे देगा? मैंने बोला बताओ मैं क्या करूँ? कि क्या करो अपने मायके चली जाओ। हमने कहा मैं मायके ना जाऊँगी रहूँगी तो रहूँगी ना रहूँगी तो कोई बात ही ना रहने देगा तो रहूँगी ना रहने देगा तो कोई बात ही ना है।
हम्म। हम्म।
फिर मैं देखूँगी मुझे क्या करना है।
हम्म।
बहुत समझाया जिनके साथ मैं अभी फ़िलहाल में आई हूँ।
हम्म।
हाँ तो फिर एक दिन इनने बहुत मार दिया तो बहुत मार दिया था गाजियाबाद में मुझे हर्ष बिहार में।
हम्म।
मैं उठ बैठ भी ना पा रही थी। फिर यही मुझे टांग टूंग के ले गए दवाई वाई सब चीज़ चीज़ कराए हैं उस हाँ तब से हम एक दूसरे से मतलब प्यार करने लगे और मतलब हम अब हम कहे कि अगर तुम्हारी इच्छा हो तो अगर चलना हो तो चलो।
तब से आप लोग मतलब एक दूसरे को
कहें कि भाई देख तू शादीशुदा है ना तेरी तलाक हुई है ना कुछ हुई है तू कैसे मेरे साथ चलेगी? हम कहे मैं अपने ज़िम्मेदारी पे ले चल रही हूँ जो भी कुछ होगा आगे मैं देखूँगी तुम्हें बीच में नहीं आने दूँगी।
अच्छा पहली बार प्यार का इजहार आपने किया था या आपके दूसरे पति हैं?
नहीं मैंने किया था मैंने किया था मैंने उन्हें खुद घर से लेके आया कि मैंने कुछ ना कहा था मैं तो वहाँ से निकल आई थी।
क्या कहा था आपने? हम्म।
मेरी बातचीत वैसे होती रही है मैं बातचीत सब कुछ करती रही।
हम्म। फ़ोन से बात करती रही।
हाँ मैं फ़ोन से बात करती रही मेरे आदमी को भी पता था पैसे की ज़रूरत उन्हीं से पीने की ज़रूरत उन्हीं से।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब मैं मुझे सौ रुपये चाहिए अच्छा ठीक है मैं अभी ला के दूँ कहाँ से ला कर दो दोगे? मैं ले आ रहा हूँ ना तुझे चाहिए ना तो बस उन्हीं के पास चले जाते थे मांगने। हाँ।
अच्छा पहले वाले पति दूसरे जो हैं आपके उनके पास हैं?
हाँ उन उन्हीं के पास आज से दसन बीसन हज़ार रुपए कर्जा है उन पे हमारे अगर दें तो।
अच्छा। हम्म।
हाँ अगर और कर्जा यहाँ वहाँ से ले ले के ले ले के बाबू यहाँ कर्जा हो गया बाबू वहाँ कर्जा हो गया कोई बात नहीं कोई बात नहीं मंगा ले पैसे मैं दस हज़ार बारह हज़ार चार हज़ार दो हज़ार मुझे जितने की ज़रूरत पड़ती थी मैं मायके से मंगाती थी फ़ोन करके मेरे मायके वाले लगा देते थे मुझे। हाँ कि
और बाकी ये जो आप बता रही हैं जिनसे बाद में शादी की ये खर्चा उठाते थे?
हाँ हाँ मेरे पूरी खर्चा टोटल ये उठाते थे।
हम्म।
मुझे दस की ज़रूरत है दस देते थे बीस की ज़रूरत है बीस देते थे।
हम्म।
अभी मैं बोल दूँ पहले वाले पति दूसरे वाले पति को कि बाबू तुम्हें यहीं खड़ा होना है तो वो पूरी ज़िंदगी यहीं काट देंगे लेकिन वहाँ से टच भी ना होंगे कहीं इधर उधर की हाँ। लेकिन वो जहाँ मैं मना करूँ वहीं दौड़ के जाएँगे। जहाँ मैं मना यहाँ नहीं जाना है तो वो वहीं जाएँगे। इनसे नहीं बात करनी है तो वो उन्हीं से करेंगे।
हम्म।
तो भाई जब हमारी बात नहीं मान रहे हो मैं तुम्हारी सब चीज़ हूँ हाँ हूँ कि नहीं?
हम्म।
तो जब तुम हमारी नहीं मानोगे तो हम तुम्हारी काहे को माने? हाँ एक बार।
तो चाचा आप लोग कितने दिन पहले संपर्क में आए उसके बाद कितने दिन बाद आप लोगों ने शादी कर ली फिर?
अभी तो फ़िलहाल में मैंने शादी ना करा है एक लड़की हो गई है।
शादी नहीं की उनसे?
अभी शादी नहीं करी है हमने।
अच्छा।
हाँ एक लड़की हो गई है उनसे हमारी हो गई ऐसे डेढ़ साल से हम इनके साथ रह रहे हाँ मैं बगैर शादी की रह रही हूँ क्योंकि मेरे पहले पति से तलाक नहीं हुई है अभी।
तो मतलब आप बिना शादी किए रह रही हैं साथ में? हम्म।
मैं बगैर शादी के इनके साथ रह रही हूँ।
और एक बच्चा भी है?
हाँ एक उनसे है एक पहले वाले से है। पहले वाले से है साढ़े तीन साल की और दूसरे वाले से तीन महीने की लड़की है।
हम्म।
हाँ दोनों लड़की हैं।
अब आप ये बताइए कचहरी में आए क्या न्याय चाहती हैं आप?
न्याय चाहते भैया हमारे आदमी को इंसाफ चाहिए और यही चाहिए मुझे और कुछ ना चाहिए।